हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नबील है। Nothing Phone 1 हमारे पास आ चुका है, ब्लैक कलर में ये बॉक्स है उसका, और बॉक्स में ज़्यादा कुछ है नहीं, बहुत ही मिनिमलिस्टिक बॉक्स का जो है यहाँ पे इन्होंने डिजाइन रखा है। एट जीबी रैम और two fifty six GB storage वाला वेरिएंट जो मिड वेरिएंट है वो मैंने यहाँ पे लिया है। ये टेम्पर प्रूफ बॉक्स के साथ आता है, यहाँ से इसको खींच कर आप फाड़ सकते हो, लेकिन मुझे बॉक्सेस संभाल के रखना बहुत पसंद है, इसलिए मैंने इसको जो है टेम्पर करके इस बॉक्स में से बाहर निकाला। तो ऐसा कुछ नहीं कि इसको आप टेम्पर नहीं कर सकते, कर सकते अगर आपको बॉक्सेस पसंद है रखना संभाल के तो। अब Phone के बॉक्स के अंदर आपको चार्जर वगैरह कुछ देखने नहीं मिलता, नया ब्रांड है, चार्जर देता तो अच्छा होता, चलो कोई बात नहीं, आजकल कोई ब्रांड नहीं दे रहा है। तो यहाँ पे आपको मिलती है एक type C to type C वाली केबल, और यहाँ पे एक सिम इजेक्टर टूल देखने को मिलता है जो कि बहुत ही यूनिक सा लगा मुझे, मतलब एक दवाई के जैसा शेप दिया हुआ इन्होंने, कैप्सूल जैसा। तो ठीक है, चलो अच्छा है, कुछ अलग करने की इनकी चाहत है, लेकिन आगे कितना अलग इन्होंने किया है वो आपको पता चल जाएगा। तो ये है guys Nothing Phone 1 black colour के अंदर, यहाँ पे व्हाइट और ब्लैक दो ऑप्शन है। व्हाइट अगर आपको थोड़ा शो ऑफ करना है इसका डिजाइन तो आपके लिए अच्छा रहेगा, अदरवाइज ब्लैक भी जो है एक डिसेंट कलर है। इसकी जो साइड्स है ये कंप्लीटली एल्यूमिनियम के बने हुए हैं, बैक जो है कंप्लीट नॉक ऑफ है iPhone 12 का, और साइड्स भी कंप्लीटली नॉक ऑफ है। आपको बताता हूँ कैसे। यहाँ पे आप देख सकते हैं iPhone 12 और Nothing Phone 1 जो है साइड बाय साइड, पीछे से देखेंगे तो कोई भी समझ लेगा अगर केस वगैरह लगा है तो कि ये एक iPhone 12 ही है। और साइड्स अगर आप देखें तो यहाँ पे दोनों फोन्स की जो साइड्स है ये एल्यूमिनियम के बने हुए हैं। बॉटम से भी आप देखें तो यहाँ पे पता लगाना थोड़ा मुश्किल है कि ये iPhone है या फिर Nothing Phone 1 है। और टॉप भी अगर आप देखते हो तो आपको सिमिलर ही देखने मिलेगा। इतना ही नहीं, जो इसका पावर बटन है वो भी एग्जैक्टली वैसा ही इन्होंने बनाया है। और यहाँ पे अगर वॉल्यूम रॉकर्स की तरफ नजर डालें तो ये भी आपको एग्जैक्ट कॉपी देखने मिलेगी iPhone 12 की। तो अगर आप ये चाहते हैं कि लोग आपके हाथ में Phone को देखकर iPhone समझे, लेकिन जब आपसे बात करे और आपसे पूछे कि कौन सा Phone है तो कोई और Phone निकले, तब आप इस Phone के लिए जरूर जा सकते हैं for the looks and design. और डिजाइन और क्वालिटी की बात कर ही रहे तो इसके अंदर I P fifty three की वाटर रेजिस्टेंस भी इन्होंने दी है। तो पानी में अगर आप थोड़ा बहुत इस Phone को भिगा देते हो, छींटे वीटे पड़ जाते Phone के ऊपर, तो ये शायद खराब ना हो, लेकिन मैं बिल्कुल भी रेकमेंड नहीं करूंगा कि इस Phone को बारिश में आप इस्तेमाल करें। I P sixty seven, sixty eight वाले जो फोन्स होते हैं वो भी ढंग से काम नहीं करते बारिश में, उनके अंदर भी पानी चला जाता है। और ये Phone के ऑलरेडी कुछ इमेजेस आए हैं Twitter पे जहाँ पे इस Phone के अंदर जो है मॉइस्चर भी चला गया है, तो सोच समझ के इस्तेमाल करना अगर आप रेन में इसको इस्तेमाल करना चाह रहे हैं तो। अब यहाँ पे इस Phone का जो स्टैंड आउट फीचर है, जो इसको iPhone वगैरह से और दूसरे सभी एंड्रॉइड Phone से अलग बनाता है, वो है ये पीछे इसके दिए हुए 900 एलईडीज। तो यहाँ पे आप इसमें अलग अलग रिंगटोन सेट कर सकते हो, और ये जो एलईडी Lights है ये रिंग होने के टाइम पे जो है इस तरीके से लाइट अप हो जाएंगे। काफ़ी अच्छा दिखता है और काफ़ी यूनिक दिखता है, लेकिन थोड़ा सा जो है यंग जनरेशन की तरफ टारगेट करके इन्होंने इसको बनाया है। कोई भी जो ऑफिस वगैरह जाता है मे बी वो इस टाइप का Phone लेकर, जिसमें पीछे जो है Lights इस तरीके से लाइट अप होते रहते हैं, लेके जाना शायद प्रेफर नहीं करेगा। तो यंग जनरेशन को टारगेट किया हुआ Phone समझकर ही हम इसका रिव्यू जो है आगे कंटिन्यू करेंगे। और iPhone User के तौर पे मुझे ये Phone कैसा लगता है, जो कि देखने में बिल्कुल iPhone की तरह है, आपको पता चल जाएगा। Display की बात करें यहाँ पे तो 6.55 इंचेस का एक बड़ा Display दिया हुआ है, जो iPhone 12 या 13 के Display से काफी बड़ा है। तो Phone भी काफी बड़ा है, तकरीबन 200 ग्राम का Phone है और ये आईफोन्स भी उतने ही ग्राम्स के होते हैं, तो काफी अच्छा और प्रीमियम क्वालिटी आपको लगेगी अगर आप इसके वेट को कंसिडर करें तो। मुझे अच्छा लगा हैवी Phone होना इसका, इससे इसकी क्वालिटी का भी पता चलता है कि वेल बिल्ट है ये Phone. और एक अच्छी चीज इसमें यह है कि जो इसका Display है ओलेड Display, ये सभी साइड से अगर आप देखेंगे तो बेजल जो है इक्वल इसमें दिया हुआ है। और यहाँ पे ये जो Display है इसके अंदर इन्होंने फ्लेक्सिबल ओलेड का इस्तेमाल किया है, जैसे आईफोन्स में होता है। तो यहाँ पे आप iPhone में देखेंगे तो बॉटम का जो चिन आता है यहाँ पे या साइड के बेजल्स है वो इक्वल साइज के है। सेम चीज आपको Nothing Phone 1 में भी देखने मिलेगी, सब साइड से बेजल जो है इक्वल है। थोड़े से फैट लगे मुझे बेजल्स Nothing Phone 1 के when compare to iPhone 12। लेकिन यहाँ पे iPhone 12 या iPhone 13 के जो Display है उससे इसकी जो क्वालिटी है थोड़ी कम लगी मुझे। क्यों? एक तो ये 1080p का Display है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट इसके अंदर आपको देखने मिल जाता है, which is a very good thing. लेकिन यहाँ पे मुझे जो शिकायत है इस Phone के Display से वो है इसकी ब्राइटनेस से रिलेटेड। इस Phone की जो मैक्सिमम ब्राइटनेस है वो सिर्फ 500 निट्स है, तो मुझे ये थोड़ा सा let down लगा। अदरवाइज व्यूइंग एंगल्स वगैरह जो है Display के काफी अच्छे हैं, आप इससे डिसअपॉइंट नहीं होंगे। इस Phone के अंदर डुअल स्पीकर्स का सेटअप दिया हुआ है, तो एक स्पीकर जो है ऊपर यहाँ पे दिया है, दूसरा बॉटम में है। स्पीकर की लाउडनेस आपको सुना देता हूँ। स्पीकर्स काफी लाउड एंड क्लियर है, 80 81 डेसिबल्स तक आपको इसका आउटपुट देखने मिलेगा, जो कि स्टैंडर्ड है इस प्राइस रेंज के या इससे महंगे फोन्स के अंदर भी। तो यहाँ पे आप डिसअपॉइंट नहीं होंगे, आपको मजा आएगा। और HDR10 support करता है इसका Display, तो मूवीज देखना है वो सब जो है यंगस्टर्स कर पाएंगे, इस पे कोई इशू नहीं है। इस Phone में इन Display Fingerprint scanner भी आपको देखने मिलता है, जो कि फास्ट एंड एक्यूरेट है, कोई इशू इसमें आपको जो है नहीं आएगा। और फेस अनलॉकिंग दिया हुआ है, जो बिल्कुल भी मैं ट्रस्ट नहीं करता। एंड्रॉइड के किसी Phone का जो फेस अनलॉकिंग है वो ट्रस्ट करने के लायक का बिल्कुल भी नहीं है। ओएस के बारे में बात करते हैं, फिर उसके बाद सीधा हम जो है स्पेसिफिकेशंस चेकआउट करेंगे, क्योंकि वही जो है इसका सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट है। तो यहाँ पे इसके अंदर आपको नथिंग OS 1 देखने मिलेगा ऑन टॉप ऑफ एंड्रॉइड 12, जो कि एकदम नीट एंड क्लीन OS है, आपको कोई भी इसमें दिक्कत नहीं आएगी। और यहाँ पे आपको कोई भी एड्स वगैरह ब्लोटवेयर देखने को नहीं मिलेगा, which is a very nice thing. आप इससे बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं होंगे। अगर पिक्सल Phone आपने चलाया पहले तो बिल्कुल सिमिलर एक्सपीरियंस आपको यहाँ पे देखने मिलेगा इसके ओएस से रिलेटेड। लेकिन ओएस जो है इसके अंदर काफी प्लेन और सिंपल ओएस दिया है इन्होंने। iOS की तरह जो है, जैसे iOS 16 में काफी सारे फीचर्स इन्होंने ऐड किए, वैसे सारे फीचर्स आपको देखने नहीं मिलेंगे। और फिर वो इकोसिस्टम वाली बात अगर आप कंसिडर कर रहे हो कि एयर ड्रॉप करूँ एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस, तो वो सब नहीं होने वाला है। अदरवाइज काफी clean and clear and neat OS है इसका। स्पेसिफिकेशंस की बात करते हैं और यहाँ पे कंपेयर करते हैं इसको iPhone XR के साथ, ताकि आपको पता चल जाए कि इस स्पेसिफिकेशन के साथ आपको किस लेवल का performance देखने मिलने वाला है। सिमिलरली प्राइस्ड है iPhone XR भी Nothing Phone 1 जितना ही, इसका प्राइस भी जो है 30 से पैंतीस हजार के बीच में है। iPhone XR भी आपको इजीली नया मिल जाता है इस प्राइस रेंज में। और iPhone XR जो है ये 2018 का Phone है, जबकि ये 2022 का Phone है। Nothing Phone 1 के अंदर आपको स्नैपड्रैगन 778G चिपसेट देखने मिलता है, जो कि बिल्कुल भी एक मिड रेंज वाला चिपसेट है, आपको कोई खास performance देखने नहीं मिलेगा। आगे Gaming वगैरह के बारे में बात करेंगे हम लोग। और यहाँ पे इस डिवाइस के अंदर एट जी बी का रैम आता है और ट्वेल्व जी बी का रैम आता है। तो मेरा जो डिवाइस है ये एट जी बी रैम वाला है। और यहाँ पे गीक बेंच के स्कोर्स कंपेयर कर लेते हैं iPhone टेन आर के साथ। तो यहाँ पे देख सकते हैं सिंगल कोर का जो स्कोर है वो टेन आर का ज्यादा है और मल्टी कोर का स्कोर जो है वो Nothing Phone 1 का ज्यादा है। और अगर गेमर हो आप तो सीधी सिंपल सी बात है iPhone ही बेटर परफॉर्म करेगा। यहाँ पे आप जीपीयू का स्कोर देख सकते हैं, iPhone टेन आर जो है ऑलमोस्ट डबल पावर के साथ आता है जीपीयू स्कोर्स के अंदर Nothing Phone 1 के सामने। तो समझ लीजिए अगर आप दूसरे कोई iPhone के सामने इसको कंसिडर कर रहे हो Gaming Phone के तौर पे तो ये उतना खास काम नहीं करने वाला है। Gaming की बात कर लेते हैं और सीधा बीजीएमआई चेकआउट करते हैं। तो यहाँ पे आपको स्मूथ और एक्सट्रीम एफपीएस जो है इस Phone में देखने मिलेगा, यानी कि 60 एफपीएस जो है मैक्सिमम ये Phone सपोर्ट कर सकता है बीजीएमआई खेलेंगे आप तो। लेकिन कांस्टेंट 60 एफपीएस आपको मिलेगा नहीं क्योंकि इसका जो प्रोसेसर है वो उतना पावरफुल नहीं है, ये बात को समझ लेना। तो 120 हर्ट्ज का जो रिफ्रेश रेट वाला Display है वो बिल्कुल भी आपको एक स्मूथ स्क्रोलिंग एक्सपीरियंस जरूर देगा, लेकिन Gaming में आपके ये काम नहीं आने वाला है। iPhone का कॉम्पिटिटर Phone निकाला है तो कैमराज अच्छे होने चाहिए। जो रियर फेसिंग कैमराज है यहाँ पे दो, ये 50-50 मेगापिक्सल के है और फ्रंट फेसिंग Camera जो है ये 16 मेगापिक्सल का है। 16 मेगापिक्सल, 50-50 मेगापिक्सल, iPhone के 12 मेगापिक्सल को तो बिल्कुल ये पछाड़ देना चाहिए। और वीडियो रिकॉर्डिंग भी अच्छी होनी चाहिए अगर iPhone के साथ कम्पीट करना है तो। यंग जनरेशन के लिए Phone निकाला है, यंग जनरेशन Instagram पे रील्स बनाती है, यूट्यूब पे शॉर्ट्स बनाती है, यूट्यूब पे वीडियोस बनाती है, स्टोरीज डालने के लिए Phone को लेती है। तो कैसा रहेगा ये Phone इन सब कामों के लिए, आइए चेकआउट करते हैं। मैंने इसका थोड़ा सा जो है Camera को टेस्ट भी किया है।
Nothing Phone 1 के रियर फेसिंग Camera से ये वीडियो ले रहे हैं हम और चलते चलते यहाँ पे एक स्टेबिलिटी Test भी हम ले लेंगे। यहाँ पे दो Camera और दोनों के अंदर हम स्विच कर सकते हैं एक दूसरे के अंदर। तो यहाँ पे अगर आपको थोड़ा जूम करना है तो इस तरीके से आप जूम कर सकते हो और वाइड एंगल चाहिए तो इस तरीके से वाइड एंगल ले सकते हो। फोर के thirty F P S maximum support करता है। और यहाँ पे आप जो डायनामिक रेंज है वो किस तरीके से मैनेज हो रही है खुद ही चेक कर सकते हैं। और यहाँ पे स्टेबिलिटी भी आप खुद ही अंदाजा लगा लीजिए, क्योंकि मैं बोलूंगा तो आप बोलेंगे किसी और Phone से मैंने जो है वीडियो यहाँ पे शूट किया है और चलने की जगह जो है मैं जंप कर करके वीडियो शूट कर रहा हूँ, तो ऐसा नहीं है। मैं iPhone से नथिंग की भी वीडियो बना रहा हूँ ताकि आपको पूरा यकीन हो जाए कि Phone जो है ये Nothing Phone 1 ही है। बाकी नज़ारा देखिए कितना खूबसूरत है। और अगर हम स्विच करते हैं एक Lens से दूसरे Lens पे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरीके से ये Phone का जो Lens है वो स्विचिंग के टाइम पे झटका देता है और यहाँ पे थोड़ा जो ब्राइटनेस वगैरह है उसके अंदर भी आपको डिफरेंस देखने मिलेगा।
Nothing Phone के फ्रंट फेसिंग Camera से ये मैं वीडियो ले रहा हूँ और 1080p 30 FPS ये मैक्सिमम रेजोल्यूशन जो है फ्रंट फेसिंग Camera सपोर्ट करता है। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा घूम कर आपको नज़ारा भी दिखा देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए कि कलर वगैरह कैसे मैनेज हो रहा है। ऑडियो कैसे आ रही है भी देखिए, क्योंकि रिकॉर्ड जो है इंटरनल Mic से ही हो रहा है।
अब यहाँ पे मैं वॉइस ओवर कर रहा हूँ क्योंकि ये फुटेज मैं जब अपने Laptop में देख रहा हूँ, जब अपने Phone पे वापस प्ले करके देख रहा हूँ, तो यहाँ पे मुझे समझ में आ रहा है कि इंतहाई घटिया किस्म की फुटेज है। इतनी ज़्यादा शेकी फुटेज मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था रियर फेसिंग Camera से भी और फ्रंट फेसिंग Camera से भी। मैं बिल्कुल भी डिसअपॉइंटेड हूँ यहाँ से इसकी वीडियो रिकॉर्डिंग कैपेबिलिटीज़ से।
फोटोग्राफ्स के अंदर फ्रंट फेसिंग Camera से ली गई जो सेल्फी है, चाहे नॉर्मल मोड में हो पोर्ट्रेट मोड में, मुझे इतनी कोई खास नहीं लगी। हालांकि पोर्ट्रेट मोड स्टिचिंग ठीक है, लेकिन कलर्स जो है बिल्कुल भी वॉश्ड आउट जैसे नजर आए इस Phone के फ्रंट फेसिंग 16 मेगापिक्सल के Camera से। और रियर फेसिंग Camera से अगर आप देखते हैं ली गई फोटोज़ को, तो यहाँ पे अल्ट्रा वाइड एंगल Lens में स्काई देखिए तो कंप्लीटली ब्लोन आउट है, पूरा सफ़ेद नजर आ रहा है। ग्रास जो है ठीक ठाक दिख रही है वाइब्रेंसी के मामले में, लेकिन यहाँ पे वाइड एंगल Lens में जो मेन Lens है उसमें अगर आप देखेंगे तो ग्रास जो है और थोड़ी फीकी लगती है और स्काई यहाँ पे भी बिल्कुल भी ब्लोन आउट है। तो इस टाइप के फोटोज़ आने वाले हैं इसके रियर फेसिंग कैमराज से। और अगर हम यहाँ पे पोर्ट्रेट मोड का इस्तेमाल करें तो स्टिचिंग वगैरह जो है काफ़ी प्रॉपर किया है, ये मुझे अच्छा लगा, इंप्रेसिव लगा। और एक डेडिकेटेड मैक्रो मोड भी दिया है यहाँ पे, तो एकदम क्लोज ऑब्जेक्ट से फोटो लेना है तो भी आप ले सकते हैं, लेकिन performance एकदम मीडियोकर लगा मुझे इसका भी। और Camera इंटरफेस अगर आप देखेंगे तो कोई भी iPhone उठा के देख लेना, सेम टू सेम आपको यहाँ पे Camera इंटरफेस देखने मिलेगा। तो Camera इंटरफेस देने से कुछ नहीं होता, सेम टू सेम iPhone जैसा, iPhone जैसी क्वालिटी भी जो है निकाल के देना चाहिए, तब आता है मजा असली Phone को यूज करने का। Camera क्वालिटी आपने देख ली, ऑनेस्टली बताना मुझे कमेंट में लिख के कैसी लगी इसकी Camera क्वालिटी, इसकी स्टेबिलिटी फ्रंट और रियर फेसिंग Camera से। मेरे हिसाब से अगर आप सोशल मीडिया का अपना गेम एक लेवल ऊपर ले जाना चाहते हो तो आपके लिए iPhone ही बेटर रहेगा, चाहे थोड़ा पुराना iPhone आप क्यों नहीं ले लो, क्योंकि इसके कैमरास के अंदर OIS और EIS भी है, तब भी आपको स्टेबिलिटी जो है ढंग की ये निकाल के नहीं दे पाता है। Battery, charging, चार्जर कितना सपोर्ट करता है वो सब आपको बता देता हूँ। 4500 mAh कैपेसिटी की Battery है, मीडियोकर performance ही आपको देखने मिलेगा। सैमसंग के Phone में भी मैंने देखा पाँच पाँच हज़ार एम एच कैपेसिटी की Battery, लेकिन वो भी ढंग का जो है performance नहीं दिखाते हैं। यही मिड रेंज वाले Phone है और सिमिलर ही चिपसेट्स के साथ आते हैं, तो इतनी कोई ग्रेड आपको Battery लाइफ देखने नहीं मिलेगी, फिर भी मॉडरेट यूजेज के लिए पूरा दिन ये Phone चल जाएगा। और रही बात charging की, तो इसके अंदर आपको 33 वॉट्स की फास्ट charging मिलती है जो वन आवर ट्वेंटी मिनट्स में इसको चार्ज कर देती है। लेकिन एक मिड रेंज Phone के लिए नथिंग ने कॉम्प्रोमाइज नहीं किया है और यहाँ पे जो है वायरलेस charging भी इस Phone के अंदर इन्होंने दी है। तो वायरलेस चार्जर अगर आप इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उसके लिए Phone सही है, और रिवर्स वायरलेस charging भी इस Phone के अंदर है, तो आपके एयरपॉड्स वगैरह आपको चार्ज करने हैं तो इससे आप चार्ज कर सकते हो, जो कि अच्छी बात है। फाइव वॉट की रिवर्स वायरलेस charging भी ये Phone देता है। अब सीधा आ जाते हैं दोस्तों फाइनल वर्डिक्ट के ऊपर। ये कोई रिव्यू नहीं है लॉन्ग टर्म वाला, बस मैंने अनबॉक्स किया, थोड़ा यूज किया तो सोचा आपके साथ जो अपने थॉट्स है वो शेयर करूं मैं। और iPhone User तो मैं हुई और सारे आईफोन्स मैं इस्तेमाल करते रहता हूं टर्न बाय टर्न, तो यहाँ पे मेरा कैसा एक्सपीरियंस रहा है एक ऐसे Phone के साथ जो बिल्कुल भी iPhone जैसा दिखने वाला इन्होंने बनाया है। और अच्छी बात भी है, iPhone को एक बेंचमार्क पकड़ के अगर कोई कंपनी, Phone की कंपनी उससे कम्पीट करना चाहती है और अपने को बेटर बनाना चाहती है तो अच्छी बात है, लेकिन ये जो है iPhone के करीब भी नहीं जा पाया है, इतना मैं आपको बोलना चाहूंगा साफ साफ। कितनी भी हाइप हो इस Phone की, लेकिन सोच समझ के लेना, क्योंकि thirty three thousand, thirty five thousand आप स्पेंड कर रहे हो तो आपका हार्ड एंड मनी है। अगर किसी को रिव्यू यूनिट मिलता है, अगर किसी के पास एक यूट्यूब चैनल है जहां से वो अच्छा खासा पैसा कमाते हैं और वो लाके लेता है इस Phone को और रिव्यू करने के बाद सेल कर देता है, तो उसका ज़्यादा कोई नुकसान होता नहीं, इनफैक्ट फायदा ही होता है, लेकिन आपका नुकसान हो सकता है। मेरे हिसाब से गाइस, अगर मैं आपकी जगह हूँ और मेरा बजट थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास है तो शायद मैं इस Phone के लिए ना जाऊँ, क्योंकि ऑब्वियसली बात है गाइस, अगर यंग जनरेशन है और आजकल का जो भी सोशल मीडिया का आपका गेम है या फिर आपको Gaming करनी है, Instagram पे वीडियोस वगैरह डालने हैं, वो सब करना है, तो उसके लिए फ़ोन सही नहीं है। हाँ, अगर एक शो ऑफ के तौर पे आपको फ़ोन लेना है जिसमें आपको अच्छे फीचर्स मिल जाते हैं, एक अच्छा Display मिल जाता है, वायरलेस charging मिल जाती है, तब इस फ़ोन के लिए आप जा सकते हो। और एक बात और बता दूं मैं आपको कि ये फ़ोन जो है ये फ्लिपकार्ट पे अवेलेबल है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से परचेस कर सकते हैं। लेकिन फ्लिपकार्ट पे क्योंकि मैंने जो कूपन था इसका वो पहले से परचेस करके रखा नहीं था, तो मैंने फ़ोन जो है इस सेल बडी से मंगाया, क्योंकि अभी जो अगला सेल है तब तक मैं वेट नहीं करना चाहता था, क्योंकि बहुत लोग ये फ़ोन खरीद चुके होंगे और मे बी उनका एक्सपीरियंस अच्छा होगा अच्छा नहीं होगा, मुझे पता नहीं। तो मुझे अपना जो भी एक्सपीरियंस था वो अपने सब्सक्राइबर के साथ शेयर करना था, इसलिए मैंने फ़ोन वहाँ से मंगा लिया। आप भी चाहे तो वहाँ से फ़ोन खरीद सकते हैं। तो आपको कैसा लगा Nothing Phone 1 मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइए, और क्या आप इस फ़ोन के लिए 35,000 के आसपास पैसे खर्च कर सकते हैं, इसके बारे में बताना मत भूलना। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.